जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपका Gayatri Official के यूट्यूब चैनल पर। देखिए, ये फीमेल की कैंडिडेट है, ये फीमेल जो कैंडिडेट है उनके लिए है CUT OFF. तो आज अपन इस वीडियो में बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को मैसेज कर रहे थे कि सर आप पहले उत्तर प्रदेश की हमें CUT OFF बना कर दीजिए। तो उत्तर प्रदेश की जो CUT OFF है वो बनाकर आपको सबसे पहले दे रहा हूँ। इसी प्रकार सभी राज्यों की CUT OFF आप लोगों को दे दी जाएगी। तो देखिए, उत्तर प्रदेश की अपन बात करें तो उत्तर प्रदेश में फीमेल कैंडिडेट में अपन सबसे पहले बीएसएफ, देखिए जी, जो ये आप लोगों को कोडिंग आप लोगों को दिख रहा है ये आपको पता होना चाहिए। ये कोडिंग जो आपको दिख रहा है, ए कोड का मतलब है बीएसएफ, जी कोड का मतलब है एरिया जैसे जनरल है, सी ये कैटेगरी, वैकेंसी और कितने और मार्क्स, ठीक है। ये जो डेट ऑफ बर्थ वगैरह है, ये डेट ऑफ बर्थ लास्ट जो कैंडिडेट सेलेक्टेड है उसका है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बीएसएफ की बात कर लेते हैं। तो U.P. के अंदर देखिए बीएसएफ की जो CUT OFF रही है फीमेल कैंडिडेट की, वो रही है एससी की तो रही है इक्यावन वैकेंसी थी और इक्यावन भरी गई है seventy point four two. ST की तीन वैकेंसी तीन भरी गई है sixty two point eight one. OBC की सिक्सटी फाइव वैकेंसी थी, पूरी भरी गई है six seventy six point nine eight. और यूआर की देखिए एक सौ तेईस वैकेंसी थी, एक सौ तेईस को भर दिया गया है, seventy nine point one two रहा है। उसके बाद में बीएसएफ में ही बात कर लेते हैं नक्सल एरिया की, एससी, ओबीसी और यूआर में ये इतनी वैकेंसी थी और ये यहाँ की देखिए ये CUT OFF आप खुद देख सकते हो। उसके बाद में देखिए अपन बात करते हैं सीआईएसएफ की CUT OFF. तो आप अपने अपनी देखिए CUT OFF देख सकते हो। सीआईएसएफ में सत्रह वैकेंसी थी और general district area, CISF, SC category और सेवेंटी फाइव CUT OFF रहा है, seventy five point three five two six five. Okay, इसके अलावा आप देख सकते हो जनरल की जो CUT OFF है सीआईएसएफ की, ये एसटी है, ओबीसी है और ये यूआर है। यहाँ पर ये CUT OFF दी गई है, ये देखिए। ओके, इसके अलावा देखिए फिर नक, नक्सल एरिया से बात कर लेते हैं सीआईएसएफ की, तो ये फीमेल कैंडिडेट की यहाँ पर आप CUT OFF ये देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में सी कैटेगरी आती है, सी कैटेगरी है सीआरपीएफ की। तो देखिए सीआरपीएफ के अंदर जो CUT OFF है एससी की रही है seventy point six four, OBC की रही है सीआरपीएफ के अंदर सेवेंटी एट और यूआर की रही है eighty one, eighty point one six. या नक्सल की अपन बात कर लेते हैं तो देखिए फोर्टी नाइन है, सिक्सटी वन है और सिक्सटी थ्री है, एससी, ओबीसी और यूआर, ठीक है। इसी प्रकार अपन बात कर लेते हैं डी जो कैटेगरी है वो है एसएसबी की। तो एसएसबी के अंदर जो CUT OFF रही है वो रही है बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया से एससी, एसटी, ओबीसी और यूआर की जो CUT OFF है ये आपके देखिए सामने है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये CUT OFF है, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करते थे देखिए जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की, तो जनरल की ये है। उसके बाद में अपन नक्सल की बात करें तो नक्सल के अंदर ये है, ठीक है। नेक्स्ट अपन चलते हैं जो ई कैटेगरी है, ई कैटेगरी है आपको बता देता हूँ आईटीबीपी की। तो आईटीबीपी के अंदर देखिए यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हो, ये यहाँ तक देखिए आईटीबीपी चल रहा है, यहाँ तक। आईटीबीपी में आपको बता देता हूँ दो ही कैटेगरी है, जनरल है और नक्सल है। तो जनरल और नक्सल की देखिए आप CUT OFF देख सकते हो उत्तर प्रदेश फीमेल कैंडिडेट की, ये यहाँ तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एफ एफ जो कैटेगरी है वो है असम राइफल का। तो असम राइफल की जो CUT OFF है उत्तर प्रदेश फीमेल कैंडिडेट की वो ये है आपकी स्क्रीन पर। अब अपन बढ़ते हैं मेल कैंडिडेट पर। मेल कैंडिडेट की क्या रही है तो आपको सबको पूरी डिटेल के साथ बताएंगे। अब उत्तर प्रदेश से मेल कैंडिडेट की क्या कैटेगरी रही है, क्या CUT OFF रही है, इसमें चाहता हूँ। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं, देखिए आपकी स्क्रीन पर बहुत बड़ी जानकारी भी इसमें रहेगी, आप ध्यान रखना, बहुत अच्छी डिटेल्स भी आपको बताऊंगा। चैनल पे पहली बार आप आए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर ले। आपको सबको पता है ए जो कैटेगरी है वो किस चीज़ की है, वो बीएसएफ की है, ठीक है। जी कैटेगरी है वो जनरल है, ठीक है, और एन है वो नक्सल है, समझ गए। यहाँ पर एससी की जो CUT OFF है बीएसएफ की जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया से 75.54 है। एसटी की जो CUT OFF है वो 74.67 है। ईएसएम में देखिए यहाँ पर 47 CUT OFF रहा है, 47.58, और चार ही वैकेंसी भरी गई है, बाकी वैकेंसी खाली है जो आप लोगों को मिलेगी जिनका फाइनल मेरिट में नाम नहीं आया है। उसके अलावा ओबीसी का बीएसएफ का 82.26 है, यूआर का 730 वैकेंसी थी और 727 वैकेंसी भरी है। ये तीन वैकेंसी यहाँ पर खाली क्यों रही है बता देता हूँ आपको, क्योंकि ये तीन लोग जो है जिन्होंने कोर्ट केस वगैरह या कर रखा है, ठीक है। तो 83.55525 CUT OFF रहा है। अब बात कर लेते हैं एससी की।
तो एससी में देखिए नक्सल डिस्ट्रिक्ट एरिया में आप ये कट ऑफ यहाँ देख सकते हो, ये आपकी स्क्रीन पर देखिए मैंने लिख रखा है कि एससी अट्ठारह अठारह फोर सिक्सटी, यहाँ एस टी एक एक। ई एस एम का देखिए नक्सल डिस्ट्रिक्ट एरिया से पद खाली है ग्यारह, इसके लिए भी बड़ा होगा, चिंता मत करो। ओबीसी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है, U R forty five forty five seventy five point seven eight, ये कट ऑफ थी बीएसएफ U.P. की, ठीक है। अब बढ़ते हैं सीआईएसएफ में, तो यहाँ पर आप सीआईएसएफ का CUT OFF देख सकते हो, ये कैटेगरी है, ये आपकी स्क्रीन पर, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं सीआईएसएफ में नक्सल की, तो ये नक्सल की कैटेगरी एससी और एसटी की। यहाँ पर देखिए ईएसएम की 81 वैकेंसी है और 17 ही पोस्ट भरी गई है, बाकी खाली है, तो ये आपको मिल जाएगी। चलिए यहाँ पर देखिए सीआईएसएफ की जो कैटेगरी है उसमें नक्सल में ईएसएम की 11 वैकेंसी खाली है। जब बाकी अब आप अगला आपका नाम आता है सीआरपीएफ सी कैटेगरी, यहाँ तक देखिए ये बड़ा है, सीआरपीएफ यहाँ तक है, क्योंकि सीआरपीएफ में ये लो, ये सीआरपीएफ की CUT OFF आप देख सकते हो यहाँ तक, ठीक है। इसके आगे डी, डी है एसएसबी, तो एसएसबी में देखिए यहाँ पर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट भी आ जाएगा, तो बॉर्डर की आप CUT OFF देख सकते हो। ईएसएम की जो वैकेंसियाँ खाली है उसके लिए बड़ा प्लान करेंगे अपन लोग, बहुत वैकेंसी खाली है, देखिए यहाँ पर भी खाली है, ये भी वैकेंसी खाली है, ये यहाँ वैकेंसी खाली है। तो ये आप यहाँ नक्सल है, ये नक्सल की CUT OFF है एसएसबी की, ये जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की CUT OFF है और ये बॉर्डर की CUT OFF है, या आप खुद देख सकते हो, ये आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। नेक्स्ट ई कैटेगरी है, ई कैटेगरी का मतलब आप सब लोगों को पता है, ई का मतलब है आईटीबीपी। अब आईटीबीपी के लिए क्या CUT OFF गया है वो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हो। आईटीबीपी के लिए जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की ये CUT OFF है, एससी, एसटी, ईएसएम की वैकेंसी खाली है, एक्स सर्विसमैन, ठीक है। और यहाँ ओबीसी की 76 से 70 पूरी भरी है, 76, और यूआर की 143 है तो 143 पूरी भरी है। यहाँ पर आप नक्सल का देख सकते हो, ये नक्सल का है, ये नक्सल की वैकेंसियाँ भरी गई है। ईएसएम की 3 वैकेंसी यहाँ पर भी खाली है और उसके बाद में लास्ट जो कैटेगरी आती है वो आती है असम राइफल ए आर। ये देख सकते हो जी जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की CUT OFF E S M की 46 वैकेंसी खाली है और यहाँ तीन वैकेंसी खाली है। बाकी CUT OFF आपकी स्क्रीन पर है, आप खुद देख लीजिएगा। इसके लिए आप बार बार मैसेज मत कीजिएगा, परेशान मत होइएगा, ठीक है। और ये आप उत्तराखंड का आ गया, इसकी बाद में चर्चा करेंगे। तो जो भी मेरे प्यारे स्टूडेंट है अभी चैनल पे बने हुए हैं, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम। अगला CUT OFF भी बाकी राज्यों के और जल्द जारी कर दूंगा।